पंजाब के मंतरी नवजोज सिंग सिद्धु ने अपने पत से इस्तिफा दे दिया है नवजोज सिंग सिद्धु ने अपना इस्तिफा कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी को भेज दिया है उन्होंने ट्वीट कर रविवार को इसकी जानकारी दी जिहां नवजोज सिंग सिद्दू ने बताया कि उन्होंने अपना इस्तिफा 10 जून को दे दिया था लेकिन खुलासा आज किया पंजाब में मुख्या मंतरी अमरिंदर सिंग और नवजोज सिंग सिद्दू के बीच अर्से से खटपट की खबरे थी लोगसबा चुनाओ में पंजाब में कॉंग्रेस को अच्छी संख्या में सीटे न मिलने का खीकरा अमरिंदर सिंग ने सिद्दू पर खोड़ा था और केंद्रिय आलाकमन से उनके खिलाफ कारवाई की मांग की थी इतना ही नहीं मुख्यमंत्री ने लोगसबा चुनाओ के बाद 6 जून को हुई कैबिनेट की पहली ही बैठक में सिद्दू सहीत कई मंत्रियों के विभाग बदल दिये थे सिद्दू के पास पहले इस्थानिय स्वशासन विभाग था मगर अब उनके जिम में उर्जा और नवीन एवं नवीकर्णिय उर्जा विभाग था सिद्दू ने रविवार को इसी मंत्राले से इस्तिफ़ा दिया है पिछली मिटिंग में मुख्य मंत्री ने पर्याटन और संस्क्रेती मामलो का प्रभार भी उनसे वापस ले लिया था दोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना ही देश विदेश की अन्य खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद